Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. आज हम एनसीईआरटी में sources of ancient history regarding MCQ को देखेंगे। और इसके पहले मैं आपको बोलूँगी प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में ना बताना भूलें कि आपको वीडियो कैसा लगा। sourcesofancienthistory में हमें बहुत कुछ जानने को मिलेगा और ये जो एमसीक्यू सीरीज है इससे आपको पता चलेगा कि एनसीईआरटी हमें पढ़ना कैसे होते हैं, एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा होता है, तो ये सारी चीज़ें हमें इससे जानकारी मिलेगी। इस क्वेश्चन एमसीक्यू को लगाने के बाद आप बुक पढ़ सकते हैं, आपको बहुत मज़ा आएगा और बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से archaeological excavation. Archaeological evidence of the bead making industry in Sangam era using precious and semi precious stones has been found in Kodumanal. It is located in which of the following present day states of India? तो मेनली इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि संगम एरा का जो आर्कियोलॉजिकल बीड आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलता है बीड मेकिंग से रिगार्डिंग, उसमें कोडुमनाल जो प्लेस है वो कहाँ पे एग्जिस्ट करता है अभी रिसेंट एरा में, रिसेंट प्रेजेंट डे में। तो वो है कोडुमनाल आपको एग्जिस्ट करता है तमिलनाडु में। तो कहाँ एग्जिस्ट करता है? तमिलनाडु में, जहाँ पे हमें मिलता है एविडेंस बीड मेकिंग इंडस्ट्रीज का प्रीसियस और सेमी प्रीसियस स्टोन को यूज करते हुए। और यह प्रेजेंट डे तमिलनाडु में है और लोकेटेड है northern bank of river Noyyal. तो ध्यान रखेंगे नॉयल रिवर के नॉर्दर्न पार्ट में ये लोकेटेड है और ये जो सिटी है बिलोंग करता है संगम एरा से। संगम डायनेस्टी से आपको पता है संगम एरा से तीन हमें रूलिंग डायनेस्टी के बारे में पता चलता है, चोला, चेरा एंड पांड्यास। और संगम का जो संगम जिसने करवाया था वो मेनली बिलोंग करते हैं किस तरह से, पांड्या डायनेस्टी से, ठीक है, जिनकी कैपिटल थी मदुरई। सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखेंगे, With reference to the methodology of excavation of mound, which of the following statements are correct? तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है रिगार्डिंग जो मेथड यूज किया गया था एक्सकेवेशन में, तो उसके रिगार्डिंग क्या सही है। तो vertical excavation result in uncovering the period wise sequence of culture. Horizontal excavation is generally confined to the entire or of particular sites. तो आप, अ, अपना अगर कॉमन सेंस से यूज करेंगे तो इस क्वेश्चन को बना लेंगे और ये हमें दिया हुआ है ओल्ड एनसीईआरटी में। तो मान जाइए कि वर्टिकल एक्सकेवेशन की बात की जा रही है, वर्टिकल मीन्स लेयर वाइज। तो ऑब्वियसली अगर कोई बहुत पुराना होगा तो वो दब जाएगा नीचे में, उसके बाद उससे न्यू वाला, उसके बाद उसके न्यू वाला, उसके बाद नीचे, फिर ये प्रेजेंट है। तो वर्टिकल जो एक्सकेवेशन होगा उससे हमें क्या पता चलता है, पीरियड वाइज।
पीरियड वाइज जो जो सबसे पुराना रहेगा वो सबसे नीचे रहेगा और जो सबसे लेटेस्ट रहेगा वो सबसे ऊपर रहेगा। तो ये ऑप्शन तो सही है। Horizontal excavation is generally confined to entire part of the sites. और हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन का क्या मतलब है एक्सकेवेशन का, कि इसमें हम सिर्फ हॉरिजॉन्टली, तो हॉरिजॉन्टली उस रीजन से, उस एरा से रिगार्डिंग हमें चीज़ों की प्राप्ति होगी। तो ये कन्फाइन करता है किससे, इंटायर और part of the particular size. Option number दोनों ही सही है, both one and two. Vertical expansion is done by doing lengthwise digging to uncover the period wise sequence of culture. It is usually limited to the of part of the site. तो ये लिमिटेड होता है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशन क्या होता है, digging the mounds most of the part of part और इंटायरली। तो इसमें क्या होता है, माउंट को या तो पूरा माउंट को एक्सकेवेट किया जाता है या इसके पार्ट को। This method enable the excavator to get complete idea of the site culture in a particular period. तो इसमें हमें हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशन जो पता चलता है वो सिर्फ पर्टिकुलर पीरियड के बारे में बताता है, जबकि वर्टिकल जो एक्सकेवेशन होता है वो हमें कई पीरियड्स के बारे में बताता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the excavation at Chanhudaro was directed by. तो चान्हूदड़ो आपको पता है कि एक हड़प्पन सिविल, अ, सिटी है और ये फेमस था किसके लिए, क्राफ्ट मेकिंग के लिए। तो हमें बताना है द एक्सकेवेशन जो चान्हूदड़ो का हुआ था वो किसके द्वारा डायरेक्ट किया गया था, तो वो डायरेक्ट किया गया था जे एच मैके के द्वारा। और ये टाइनी सेटलमेंट था comparison to other settlement of Harappan civilization. तो चान्हूदड़ो का जो सेटलमेंट था उसका जो एरिया था वो लेस देन सेवन हेक्टेयर्स था। ये लोकेटेड था सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में और एक्सक्लूसिवली ये डिवोटेड था क्राफ्ट प्रोडक्शन को, जैसे कि bead making, shell cutting, metal working, seal making और वेट मेकिंग से रिगार्डिंग। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, two Indians who were associated with discovery of Indian civilization, Indus valley civilization. तो वो कौन से इंडियंस है जो एसोसिएटेड है इंडस वैली सिविलाइजेशन के एक्सकेवेशन से, डिस्कवरी से? तो हमें पता है वो है राखल दास बनर्जी और दयाराम साहनी से। दयाराम साहनी जो है वो इन्वॉल्व है एक्सकेवेशन ऑफ हड़प्पा सिविलाइजेशन। जो हड़प्पा सिविलाइजेशन है, हड़प्पा प्लेस है, उसके एक्सकेवेशन से जुड़े हुए हैं दयाराम साहनी। और राखल दास बनर्जी जो है वो है आपके मोहनजोदारो से। और जो एक्सकेवेशन हुआ था वो हुआ था डायरेक्टर जनरल जो थे एएसआई के जॉन मार्शल, उनके डायरेक्टरशिप में हुआ था, उनके अंडर में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा करेक्ट, राखल दास बनर्जी और दयाराम साहनी। मैंने आईवीसी का पूरा चैप्टर अच्छे से कंप्लीट करवा दिया, अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देखिए, फिर आपको आईवीसी से सारे जो कंसेप्ट हो गए, सारी जो क्लैरिटी होगी बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी, और मेनली एनसीईआरटी रिगार्डिंग, ठीक है। और एनसीईआरटी में आपको पता ही है ओल्ड एनसीईआरटी, न्यू एनसीईआरटी और सिक्स, इलेवन, ट्वेल्व, ये सब आपको बहुत अच्छे से वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, जो भी आईवीसी से रिगार्डिंग क्वेश्चंस आएंगे।
फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। With reference to the John Marshall stint as a Director General of Archaeological Survey of India, which of the following are correct? तो जॉन मार्शल के रेफरेंस में as a director John Marshall as a director general of ASI Archaeological Survey of India के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? तो पहले during his stint Indus Valley Civilization was excavated, तो ये सही है। He recognized while excavating that it was unnecessary to follow stratigraphy of the site. और नहीं, ये तो नहीं सही है। He brought his experience of working in Greece and Crete to India. और उसने अपना एक्सपीरियंस जो ग्रीस और क्रेट में प्राप्त किया था उसको यहाँ पे लेके आया था, तो हाँ ये भी सही है। ऑप्शन नंबर वन और थ्री जो है वो करेक्ट है। जॉन मार्शल कौन थे? वो डायरेक्टर जनरल थे एएसआई के, और उनका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है कि ये बताने में कि इंडस वैली सिविलाइजेशन एक नया सिविलाइजेशन है, एक अर्बन सिविलाइजेशन है, इस बात को बताने में। इसके पहले जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे, फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे जो थे एएसआई के, वो इस बात को नहीं समझ समझ पाए थे। और उन, उन, उनके टाइम पे क्या हुआ था कि जो हड़प्पा के जो ब्रिक ब्रिक्स मिले थे उसका यूज़ किया गया था, जो रोड बनाने मुल्तान का जो रोड बनाने वाला था मतलब बनने में, उसमें उन्होंने उस ईंट का यूज़ किया था। उनको लगा था कि ऐसे ही ये ईंट यहाँ पे पड़ा हुआ है, लेकिन इस बात की जानकारी जॉन मार्शल के द्वारा दी जाती है कि ये एक नया सिविलाइजेशन है। ठीक है, तो जो जॉन मार्शल है वो डायरेक्टर जनरल होते हैं एएसआई के और एक्सकेवेट करते हैं वो इंडस वैली सिविलाइजेशन को। He was the first professional archaeologist जो वर्क करते हैं इंडिया में, और वो अपने एक्सपीरियंस लेकर कहाँ से आते हैं? ग्रीस और क्रेटे से। In the field of archaeology he was interested in spectacular findings and he was equally keen to look for the patterns of everyday life. Marshall usually excavate along regular horizontal units, measure uniformly throughout the mound, ignoring the stratigraphy. तो वो मेनली हॉरिजॉन्टल ये एक्सकेवेशन को फॉलो करते थे। स्ट्रेटिग्राफी का मतलब होता है लेयर वाइज, दैट मीन्स आपका वर्टिकल जो एक्सकेवेशन होता है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the history of Punjab and Haryana in first century AD has been reconstructed on the basis of study of several thousand copper coins issued by. तो जो हिस्ट्री है हमें पंजाब और हरियाणा के फर्स्ट सेंचुरी एडी में देखने को मिलती है, वो किस बेसिस पर रिकंस्ट्रक्ट की जाती है? तो वो रिकंस्ट्रक्ट की जाती है जो ट्राइबल रिपब्लिक्स थे यौधेय का उससे। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा करेक्ट। ठीक है, तो हिस्ट्री ऑफ पंजाब और Haryana in the first century AD has been reconstructed on the basis of several thousand जो कॉइन्स इशू किए गए थे ट्राइबल रिपब्लिक्स यौधेय ठीक है, और ये जो रिपब्लिक है वो फॉर्म मतलब कहाँ पे स्टेब्लिश हुआ था? ये मेनली स्टेब्लिश हुआ था इंडस रिवर और गंगा रिवर के बीच में। और ये कंटेम्प्रेरी थे किसके? सुंगा डायनेस्टी के, इंडो ग्रीक के, कुशानस एम्पायर के। The god Kartikeya is depicted on their coins which only utilized Brahmi script. और उनके कॉइन्स पे कार्तिकेय जो गॉड है उनको डिपिक्ट किया गया है, ठीक है, और यूज किए हैं वो सिर्फ ब्राह्मी स्क्रिप्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, with reference to the coins used in ancient India which of the following statements are correct. तो कॉइन्स के रिगार्डिंग इसमें कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है? Ancient coins are made up of metal such as copper, silver, gold and lead. उसके बाद coins molds of burnt clay have been discovered in large numbers in India. The coins molds belong to the post Gupta period has been discovered in large number. Post Gupta period में जो मोल्ड्स कॉइन का मोल्डिंग होता था वो एक्चुअली डिसअपियर्ड होने लगा था। तो ये तो हमारा ऑप्शन जो है वो इनकरेक्ट है, बाकी दोनों ही करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इनकरेक्ट है, इसलिए हमारा ऑप्शन सी जो हो जाएगा वो इनकरेक्ट हो जाएगा with reference to the coins issued in the ancient India. Most of the coins जो होते हैं वो डिस्कवर करते होते हैं कहाँ से? कुषाणास पीरियड में। कुषाणास जो होते हैं वो यूज करते हैं प्योर गोल्ड कॉइन, ठीक है। प्योर गोल्ड कॉइन हमें कहाँ से देखने को मिलता है? कुषाणास के। लेड का कॉइन हमें देखने को मिलता है सतवनास से, और बहुत मात्रा में गोल्ड कॉइन हमें देखने को मिलता है गुप्ता पीरियड से, ऑल्दो वो प्योर गोल्ड नहीं होता है। पोस्ट गुप्ता पीरियड में क्या होता है, जो बहुत सारे जो मोल्ड कॉइन्स होते हैं वो डिसअपियर हो जाते हैं, और ancient coins found in India वो मोस्टली बने होते थे कॉपर, गोल्ड, सिल्वर और लेड के। Coin mould have also been found at many sites in large number which are usually made of burnt clay. Next question देखते हैं, 8 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, consider the following statement regarding the coins in ancient India. तो कॉइन्स इन एंशिएंट इंडिया के रिगार्डिंग क्या सही है? The coin mention the name of kings, god और डेट्स। नेक्स्ट है, coins were issued by the guild of merchants and goldsmith with the permission of the rulers. Coins of major dynasties have been catalogued and preserved in various museums in India. Coins belonging to the Harappan civilization carried symbol of humped bull. अब मैंने बताया था, जब मैंने हड़प्पा सिविलाइजेशन हमने पढ़ा था तो मैंने बताया था कि हड़प्पन जो पीपल थे उन्होंने कॉइन्स और मनी यूज ही नहीं किया था। वो उनके जो ट्रेड और कॉमर्स की सिस्टम थी वो मेनली किस पे सिस्टम थे, किस पे बेस्ड थे? बार्टर सिस्टम पे, एक्सचेंज सिस्टम पे, कि अगर कोई गेहूँ दे रहा है तो उसके बदले में आपको जौ मिलेगा, स्लीपर मिलेगा, कपड़े मिलेंगे, तो ऐसे उनका एक्सचेंज सिस्टम चला करता था। तो ऑप्शन नंबर 1 2 3 जो हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा, 4 हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। 4 के इनकरेक्ट होते ही हमारा ऑप्शन सी सही हो जाता है, ठीक है। और जो कॉइन्स की स्टडी होती है उसको बोला जाता है न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स।
ठीक है, तो अर्लीस्ट कॉइन जो एंशिएंट इंडिया के होते थे उस पर कुछ सिंबल्स हुआ करते थे, but later coins have the names of kings, gods और dates. The areas where they found indicate the reason of their circulation. तो जहाँ पे वो मिलते थे वो क्या शो करते थे कि वहाँ पे उनका सर्कुलेशन हुआ करता था mainly. Some coins were issued by the guilds of merchant. तो जो मर्चेंट्स का गिल्ड्स था वो लोग भी कॉइन्स मतलब इशू करते थे और राजा के परमिशन से मतलब गोल्ड स्मिथ और ये जो मर्चेंट्स ये कॉइन जो इशू करते थे ये वहाँ के जो राजा होते थे उनके परमिशन से वो इशू करते थे। This shows that craft and commerce had become important. Coins help transaction on large scale. Coins बहुत हेल्प करते हैं किसमें? लार्ज स्केल ट्रांजेक्शन में, और कंट्रीब्यूट करता है वो ट्रेड में। Coins of the major dynasty have been catalogued and published most notably in Indian museums at Kolkata and British Museum at London. और फोर्थ नंबर जो है हमने देखा था कि हड़प्पा सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग कॉइन्स अभी डिस्कवर नहीं हुआ है। उनका जो सिस्टम था, उनका जो ट्रेड एंड कॉमर्स था वो मेनली बेस्ड था बार्टर सिस्टम पे। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, match of the following list correctly and choose the correct code. तो हमें बताना है इसके रिगार्डिंग कौन सा जो कोड है वो सही है। लिस्ट वन और लिस्ट टू दिया हुआ है, हमें बताना है कि किसका किससे मैच करता है। तो names of the kings and dates, more circulation of the gold coins, religious symbol and gods, coins used for donation. उसके बाद है flourishing trade and commerce, ruling dynasties and their extent, socio economic aspect of history, art and religion. तो हमें बताना है कि कौन किससे सही है। तो name of the kings and dates क्या बताता था? रूलिंग डायनेस्टीज के बारे में बताता था और उनके एक्सटेंट के बारे में बताता था। फर्स्ट का हो जाएगा आपका ए का हो जाएगा two, more circulation of gold. तो मोर सर्कुलेशन ऑफ गोल्ड किस बात को दर्शाता था? तो वो दर्शाता था फ्लरिशिंग ट्रेड एंड कॉमर्स को। ठीक है, रिलीजियस सिंबल्स एंड गॉड्स। तो रिलीजियस सिंबल्स और गॉड्स क्या बताता था? आर्ट एंड रिलीजन के बारे में। और कॉइन जो यूज किया जाता था डोनेशन में तो वो दिखाता था socio economic aspect of the history. तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा करेक्ट। ठीक है, name of the coin, god, dates वो किस चीज को बताता था? वो बताता था कि वो उसका एरिया ऑफ सर्कुलेशन क्या है, उस टाइम रूलिंग डायनेस्टी क्या है, क्योंकि जो रूलिंग डायनेस्टी रहेगी वो अपने नाम के अकॉर्डिंग जो अपने भगवान को जो पूजेंगे उसके रिगार्डिंग वो कॉइन्स को इशू करेंगे। जैसे कि जो समुद्रगुप्त है, गुप्ता डायनेस्टी का, उसने क्या यूज किया था? वीणा, वीणा बजाते हुए, और माँ सरस्वती का भी ये कॉइन्स वो यूज करता है। ठीक है, माँ सरस्वती और लक्ष्मी का साथ। एंड क्या name of their circulation and about ruling dynasty at the time, इस बात को हेल्प करता है। ये हेल्प करता है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ हिस्ट्री के बारे में। जैसे कि रिपब्लिक ऑफ अयोध्या जो कि बेस्ड थे हरियाणा और पंजाब में, उसके बारे में भी हमें पता चलता है कहाँ से, उनके कॉइन्स से। मोर सर्कुलेशन में अगर सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा कॉइन्स का है, मतलब वहाँ पर जो ट्रेड है, उस रीजन में जो ट्रेड है वो काफ़ी फ्लरिश कर रहा है, और ये बताता है in large scale of transaction and help commerce in areas. तो वहाँ का जो कॉमर्स सिस्टम था उसमें हेल्प करता था कॉइन्स। जैसे कि large scale of gold coins जो होता है वो हमें गुप्ता एरा में देखने को मिलता है। गोल्ड कॉइन इम्प्योर होता था, वो प्योर जो गोल्ड कॉइन हमें देखने को मिलता है वो कुषाणास के टाइम पे देखने को मिलता है। तो क्या दिखाता है कि जो लार्ज सर्कुलेशन था गोल्ड कॉइन का गुप्ता एराज में, वो किस बात को दिखाते हैं? उस टाइम जो ट्रेड था वो काफी फ्लरिश्ड हुआ करता था गुप्तास का रोमन एम्पायर के साथ। Religious symbols and gold help us to understand the people's culture and religious tradition. तो रिलीजियस सिंबल्स क्या दिखाता था कि वो मतलब उनका जो भगवान, वो किस भगवान को मानते हैं, ये सारी चीजें उनके रिलीजियस ट्रेडिशन के बारे में बताता है। It also portrayed their artistic sense. The portrayal of God and God is help in figuring out the religion patronized by the ruling dynasty. तो जो भी वो गॉड को पूजेंगे या मानेंगे वो अपने कॉइन्स पे रखते थे, तो इससे पता चलता था कि वो उन टा-, उस टाइम पे जो, अ, राजा थे वो कौन से भगवान को पूजते थे, उनका रिलीजन क्या था, वो किस रिलीजन को पैटर्नाइज किया करते थे। कॉइन्स यूज फॉर डोनेशन, अगर डोनेशन के लिए कॉइन्स को यूज किया जा रहा है तो वो क्या बता रहे हैं, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन, ठीक है। जैसे कि लैंड मॉनेटरी ग्रांट जो दिया गया था किसे, सतवाहनास के द्वारा, ब्रह्मदेया, ये सब आपने पढ़ा होगा। तो ब्रह्मदेया जो ब्राह्मणों को दिया जाता था लैंड, तो वो उसको बोलते थे ब्रह्मदेया। टेंथ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the study of the old writings use in inscription and old records, उसको क्या बोलते थे, तो उसको बोलते हैं पैलियोग्राफी। पैलियो का मतलब क्या होता है, ओल्ड होता है, और ग्राफी का मतलब उसके रिगार्डिंग ओल्ड राइटिंग्स, ठीक है। तो palaeography is the study of old writings use in inscription, और इंस्क्रिप्शन जो होते थे वो किसी जो कोई हार्ड ऑब्जेक्ट पे बनाया जाता था, ठीक है। And other old record, study of writing on inscription, और राइटिंग जो स्टडी ऑफ राइटिंग होता था इंस्क्रिप्शन पे उसको बोलते थे एपिग्राफी। एथनोग्राफी मेनली क्या होता था, एथनोग्राफी मेनली किसी, अ, किसी पर्टिकुलर कल्चर एथनिसिटी के बारे में पढ़ने को एथनोग्राफी कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे हो जाएगा B correct, palaeography. Eleventh number question देखते हैं, the earliest inscription in India was recorded on which of the following materials. तो अर्लीस्ट रिकॉर्ड हमें कहाँ देखने को मिलता है इंस्क्रिप्शन का, तो मैंने बताया था कि इंस्क्रिप्शन कहाँ पे मेनली मिलेगा, मिलेगा मेनली हार्ड ऑब्जेक्ट पे और वो मेनली स्टोन पे। तो earliest inscription in India was recorded on the stone और ये इंस्क्रिप्शन जो है वो commission by the rulers as well as guilds के द्वारा एंड प्रोविंशियल गवर्नर्स के द्वारा। They give an useful insight into the socio political and economic progress in ancient India. तो बताते थे कि उस टाइम का जो सोशियो पॉलिटिकल कल्चर क्या था, कितना प्रोग्रेसिव था, ये सारी चीज़ें की जानकारी हमें किससे मिलती है? इंस्क्रिप्शन से मिलती है। Large number of stone inscription belonging to the megaliths. Megaliths का मतलब होता है लार्ज स्टोन। जो एरा था मेनली मेगालिथ्स जो होता है वो बरियल साइट से रिलेटेड था और संगम एरा के में हमें बहुत सारे इंस्क्रिप्शन देखने को मिलते हैं। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, Hathi Gumpha inscription gives year wise account of the reign of. तो हाथी गुम्फा जो इंस्क्रिप्शन है वो year wise inscription, year wise account बताता है कौन से राजा किसके बारे में, तो वो मेनली बताता है खारवेला जो कलिंग डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। तो Hathi Gumpha inscription year wise account बताते हैं खारवेला डायनेस्टी का जो कि कलिंगा से था। और ये कहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं? उदयगिरी हिल्स जो है, उदयगिरी हिल्स भुवनेश्वर ओडिशा में, वहां पे हमने देखने, देखने को मिलता है सेकेंड सेंचुरी बीसी से, ये बिलोंग सेकेंड सेंचुरी बीसी से फर्स्ट सेंचुरी एडी तक। और ये इंस्क्रिप्शन क्या हाईलाइट करता है कि जो खारवेला थे वो पेट्रोनाइज करते थे जैनिज्म को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा करेक्ट। थर्टींथ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the office of chief epigraphist of India which contain the largest number of inscription is located at which of the following places. तो ऑफिस ऑफ चीफ एपिग्राफिस्ट जो इंडिया के थे वो कंटेन करते थे लार्ज नंबर ऑफ इंस्क्रिप्शन, वो हमें कहाँ से देखने को मिला है? तो वो हमें देखने को मिला है मैसूरू से। लार्जेस्ट नंबर ऑफ जो इंस्क्रिप्शन हमें मिला है वो कहाँ से मिला है? चीफ एपिग्राफिस्ट एट मैसूरू। और ये स्टेब्लिश किया गया था 1886 में बेंगलोर में, doctor Hult J as the head of the office, ठीक है। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, with reference to the cultural history of India what is the significance of corpus inscription Indicarum. तो इसका क्या सिग्निफिकेंस है? Corpus inscript inscription inscription of Indicarum, इसका क्या सिग्निफिकेंस है? तो it is a series of collection containing inscription belonging to the Maurya, post-Maurya or Gupta periods. It is a collection of inscription containing history of ancient and medieval India. It is a series of collection containing inscription belonging to the Mauryan Empire, Ashoka. It is a museum in London dedicated to the inscription containing history of India. तो हमें बताना है कि कॉर्पस इंस्क्रिप्शन नम इंडिकारम का क्या सिग्निफिकेंस है। तो इसका जो ये जो है ये है सीरीज जो कलेक्शंस मिला है हमें मौर्यन पोस्ट मौर्यन और गुप्ता टाइम्स का वो इसका सीरीज हमें, इसका कलेक्शन है, वो हमें दिखाता है क्या चीज़, कॉर्पस इंस्क्रिप्शन और इंडिकारा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 14 का ए हो जाएगा। Corpus Inscription Indicarum is a published series of collection. It has a record of history of Mauryans, post-Mauryan और Gupta period. No such compilation is available for post-Gupta time. तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन से। Thank you so much, I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। बाय।